नमस्कार जी भाइयों, कैसे हैं आप लोग? तो आज आपका स्वागत है भाई के एक नए वीडियो के अंदर और इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं इंडिया और बांग्लादेश के बीच जो सेकेंड टी ट्वेंटी I होने वाला है इसके बारे में। तो इस सेकेंड टी ट्वेंटी के अंदर किस किस प्लेयर को आपको लेके चलना है, कौन से प्लेयर आपके कैप्टन के लिए एक डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं और कौन से आपके लिए सेफ पिक हो सकते हैं, इस चीज़ पे ध्यान देंगे कि कैप्टन के लिए बेहतरीन पिक्स कौन-कौन से होने वाले हैं और कैप्टन के लिए सेफ पिक कौन-कौन से होने वाले हैं, वो आपकी आंखों के सामने है। और डिफरेंशियल कैप्टन ढूंढ रहे हैं, सब कुछ बात करने वाले हैं वीडियो के अंदर, आज के वीडियो के अंदर। जी हाँ, तो जैसा कि हमने बोला था कि हम विनिंग को अपडेट कर देंगे, तो विनिंग को अभी बहुत सारे विनिंग हमें मिले नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे विनिंग आया था, यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि हमें डेली डेली अपडेट करने में अच्छा नहीं लगता। तो यहाँ पे सत्रह सौ पे रैंक आया था भाई का, चौदह लाख लोगों में से। तो एक्चुअली ये प्राइस पूल अच्छा था फर्स्ट रैंक का, लेकिन इनका थोड़ा सा मिस हो गया था, हमारे सब्सक्राइबर हैं, ठीक है। उसके बाद आप नेक्स्ट में देखेंगे तो ये अपना है जो अभी महिला का वर्ल्ड कप चल रहा है और इसका भी लगातार हम लोग टीम कवर कर रहे हैं। हालांकि यहाँ पे जिसके अंदर प्राइस पूल दो करोड़ तीन करोड़ का हो रहा है महिला के अंदर, उसको भी हम लोग कवर करेंगे, ऐसा नहीं है, उसको भी कवर करने वाले हैं। तो आप लोगों को सारा वर्ल्ड कप का जितना सारा मैच हो रहा है महिला का, सारी टीम्स मिल रहे हैं। तो यहाँ देख लीजिए चार सौ पे रैंक आया था और भाई का अपना छूट गया था तीन लाख रुपये, ठीक है, साढ़े तीन लाख रुपये छूट गया था। यहाँ चेक कीजिएगा एक सौ इक्कीस रैंक आया था टी टेन के अंदर, टी टेन के अंदर। हालांकि अभी टी टेन बंद रखे हम, अगर ऐसा कोई पॉपुलर लीग चल रहा है तो जाहिर सी बात है पॉपुलर लीग पे ध्यान देते हैं, जहाँ पे प्राइस पूल अच्छा लगे आपको। छोटा प्राइस पूल लेके करोगे क्या दोस्त, आप भी समझ सकते हो। तो यहाँ पे पैंतालीस हज़ार भाई ने जीता है, यहाँ पे छः सौ रुपये जीता है, एक सौ बानवे रैंक आया था, बीस लाख रुपये छूट गया था, थोड़े से पॉइंट के लिए बीस लाख रुपये छूट गया था। यहाँ चेक कीजिएगा चार सौ पे रैंक आया है, यहाँ चेक कीजिएगा बारह हज़ार जीते हैं। तो ये कुछ पुराने विनिंग्स हो गए जिसमें कि टी टेन के हैं पंद्रह हज़ार जीते हैं, मतलब बहुत पुराने नहीं, लगभग एक महीने के समथिंग। और ये सारे अपने विनिंग्स हैं जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, जिस पे रैंक छब्बीस आया है, एक रैंक आया है, दस हज़ार जीतते हैं लोग, बीस हज़ार जीतते हैं लोग। विनिंग्स की कोई कमी नहीं है। जो भी टेलीग्राम पे टीम्स मिलते हैं ना, वो टीम यूज़ करके आप लोगों को, यहाँ देखिए दो सौ पे रैंक आया है ना, यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं जो ऐसे ही विनिंग्स रैंक्स की टीम मिलते हैं। यहाँ देखिए इकतीस लाख लोग हैं, दो सौ पे रैंक आया था। तो यहाँ पे बहुत सारे विनिंग्स हैं, यहाँ पे दो सौ पे दो हज़ार पे रैंक आया है सेम मैच के अंदर। यहाँ चेक कीजिएगा आठ सौ पे रैंक आया है, यहाँ चेक कीजिएगा चार सौ पे रैंक आया है चौवन लाख लोगों में से चार सौ पे। तो विनिंग्स बहुत अच्छे हो जाते हैं, आप लोगों को बस ट्रस्ट के साथ भाई के साथ जुड़ना है। टेलीग्राम आइए आप लोग, आप लोगों का स्वागत है टेलीग्राम पे। फाइनल टीम मिलेगा, ऐसा टीम मिलेगा जो टीम आपने नहीं देखा होगा। तो अभी मैंने फिलहाल में नया टीम दिखा दिया, बहुत सारे टीम्स के अंदर विनिंग हो रहा है, एक दो के अंदर नहीं। और ज़्यादा दूर नहीं जाते हैं। इस वीडियो को अगर आप मिस करते हो ना तो यहाँ पे आप सब कुछ मिस कर दोगे, तो इसीलिए बताते हैं अगर टाइम नहीं है तो फटाक से टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, एक टीम फ्री में वहाँ पे मिलेगा। तो टेलीग्राम पे एक टीम फ्री में मिल रहा है, जल्दी आ जाइए टेलीग्राम पे, ठीक है। टाइम नहीं है तो, और टाइम है तो आप लोग वीडियो को देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ वीडियो के अंदर बताने वाले हैं जो आपके टीम बनाने में मदद करेगा, और उसको आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन करते हो, डिफरेंट डिफरेंशियल प्लेयर अगर आप लेके चलते हो, रिजल्ट तो आपको मिलेगा दोस्तों। तो सिर्फ आपको धैर्य के साथ एकदम अच्छे से बैठ जाना है और सिर्फ समझना है। और अगर आपके पास टाइम नहीं है तो मैं आपको पहले बता दूं कि एक टीम फ्री में टेलीग्राम पे आ रहा है, तो फटाक से ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। वर्ल्ड कप के जो अभी महिला का मैच हो रहा है, हर मैच को कवर कर रहे हैं हम लोग, हर मैच, और बेटर रिजल्ट, बेटर रिजल्ट। और साथ ही साथ अभी आपको दिखाया मैंने, और महिला के मैच के अंदर हमने अभी तक जो मैचेस शुरू हुए हैं उसके अंदर में से चार महिला मैच के अंदर हमने रिजल्ट अच्छा दिया है, चार मैच के अंदर अच्छा रिजल्ट दिया है हमने, ठीक है, चार पाँच के अंदर अच्छा रिजल्ट दिया है और सबका विनिंग हमने डाला भी है टेलीग्राम पे। और सच बताएं, हम हमें अब दो हज़ार रैंक आना या तीन हज़ार पे रैंक आना मज़ा नहीं आता दिखाते हुए, सच बता रहे हैं, अच्छा नहीं लगता। मुझे एक ही चीज़ अच्छा लगता है कि भाई दो सौ रैंक दिखाओ, डेढ़ सौ रैंक दिखाओ, या सौ रैंक दिखाओ, या पचास रैंक दिखाओ, या ज़्यादा से ज़्यादा बीस रैंक दिखाओ। ऐसा मैं दिखाता हूँ ना तो ही मेरे को सुकून आता है, अदरवाइज़ मेरे को सुकून नहीं आता। क्योंकि मैं वो पर्सन नहीं कि झूठा विनिंग दिखा दूंगा कि देखो यहाँ पे एक करोड़ जीत गया, आज तो मेरा ज़िंदगी बदल गया, ऐसा काम मैं नहीं करता। जो रियल है वो आपकी आंखों के सामने है। हमारे ही टीम को यूज़ करके, हमारे ही कॉम्बिनेशन को यूज़ करके रिजल्ट आते हैं, ठीक है। और लोगों का ग्रैंड लीग में अच्छा रैंक आता है, जाहिर सी बात है। पिछले इंडिया के मैच के अंदर आप देखेंगे तो आठ नौ प्लेयर ड्रीम टीम के अंदर थे, और हमने हमारे जो पर्सनल मेंबर्स हैं तो उनको हमने कॉम्बिनेशन दिया था, तो उसको यूज़ करके उन्होंने अपने मैच के अंदर बहुत बेहतरीन रिजल्ट लाया था। जैसे कि वरुण चक्रवर्ती के वरुण चक्रवर्ती को बहुत सारे लोगों ने नहीं लिया था, और वरुण चक्रवर्ती को ले करके आप यकीन नहीं करोगे, सिलेक्शन तीस परसेंट था, तीस परसेंट, हाँ तीस परसेंट के चालीस परसेंट के करीब, तीस परसेंट सिलेक्शन था इनका, चालीस परसेंट ऐसे ही कुछ था। और रैंक दिए, पॉइंट दिए थे नब्बे इक्यानवे पॉइंट दिए थे, ठीक है, ओके। और भाई मेरे पिछले मैच के अंदर अपने कैप्टन हार्दिक पांड्या थे, और अगर आप किसी भी पागल से पूछ लो, किसी भी पागल से पूछ लो कि वॉइस कैप्टन किसे दे दोगे, सीधा वो एक ही वर्ड बोलेगा, मैं अर्शदीप सिंह को दे दूंगा, सीधा बोल देगा वो, मैं सीधा बता रहा हूँ आपको। और दिया भी था लोगों ने, और उन्हीं लोगों में से हमने सीवीसी भी दिया था, और उन्हीं लोगों में से रैंक आया था आपका, मैं बता दूं कि दो हज़ार चार हज़ार पे रैंक आया था लोगों का, दो सौ पे रैंक आया था, लेकिन उन्होंने मेरे विनिंग भेजा नहीं है। अब खुद सोचिए, नाइन प्लेयर ड्रीम टीम के अंदर हो, दस प्लेयर ड्रीम टीम के अंदर हो, और सीवीसी भी परफेक्ट लग जाए, तो भाई किसका रिजल्ट ना आए, मैं पूछता हूँ किसका रिजल्ट ना आए? जाहिर सी बात है आएगा ही आएगा। चलिए तो इस मैच की बात करेंगे, इस मैच के अंदर बेहतर क्या कर सकते हैं हम लोग, चलिए आज जानेंगे। सिर्फ आप लोगों से रिक्वेस्ट है, थोड़ा टाइम हम ज़्यादा ले रहे हैं, लेकिन इसके लिए आप माफ़ी क्षमा चाहेंगे, लेकिन जो सच है उसे बोलना पड़ता है। तो एक टीम आप लोगों को टेलीग्राम पे मिल जाएगा, तो टीम के लिए आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, चाहे महिला का वर्ल्ड कप हो, चाहे वो अपना ये जो भी पॉपुलर लीग हो वो हम लोग कवर करते हैं। इंडिया का कोई भी मैच छूटेगा नहीं, ठीक है, ओके। अब बात करेंगे यहाँ पे इस मैच के बारे में। तो फाइनल टीम बताइए टेलीग्राम पे आ रहा है। बैटिंग फ्रेंडली पिच है दोस्तों, मतलब कि अपने बैट्समैन तो कितने खतरनाक है आपको पता ही है। तो बैटिंग फ्रेंडली पिच है, फास्ट बॉलर को सपोर्ट है। पिछला क्या था, बॉलिंग फ्रेंडली था आई थिंक, ऐसा ही कुछ दिख रहा था, चलिए स्पिनर वहाँ पे आए थे, तो यहाँ पे फास्ट बॉलर को सपोर्ट है और एक सौ सड़सठ रन दिखा रहा है कि लग जाएगा। और देखो मैं सच बोल रहा हूँ, अगर इंडिया फर्स्ट बॉलिंग करे ना, इंडिया फर्स्ट बॉलिंग कर ले, फील्डिंग कर ले, तो जाहिर सी बात है एक सौ सड़सठ रन मारना बांग्लादेश के लिए मुश्किल हो जाएगा। मैं ट्रूथ बोल रहा हूँ, इसमें कोई मुश्किल बात है नहीं, क्योंकि अपने जो इंडिया के बॉलर्स हैं, देखो नो डाउट ये जो बांग्लादेश के जो बॉलर दिख रहे हैं ना, यहाँ से यहाँ तक, चाहे आप महमूदुल्लाह को ले लो या यहाँ से आप यहाँ तक ले लो ना, तो बॉलर बहुत अच्छे हैं, लेकिन ये चलते कहाँ पे हैं? ये चलते हैं अदर कंट्री में या फिर खुद के कंट्री में। अदर कंट्री में ये परफॉर्म करते हैं, लेकिन खास करके इंडिया में आते ही इनका परफॉर्मेंस जो होता है वो डाउन हो जाता है। नहीं तो आप खुद सोचो, किसी ने अच्छे तरीके से विकेट लिया? नहीं लिया। और यही प्लेयर्स हैं, हुसैन को आप ले लो यहाँ पे, ये हर मैच के अंदर इसका एक रेशियो भी ऐसा नहीं कि मतलब इंडिया के सामने परफॉर्म हमेशा नहीं करेगा, ऐसा नहीं है, लेकिन यहाँ पे अपना इंडिया भाई एक नंबर भाई परफॉर्म करता है अपना इंडिया, इंडिया के प्लेयर्स। तो यहाँ पे हुसैन भी एक टॉप प्लेयर है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है, ओके। तो अब यहाँ पे आपको क्या लेके चलना है, क्या देखिए यहाँ पे आप बैटिंग लाइनअप की बात करें इंडिया की, भाई मैं तो बोलता हूँ ना कि भाई मेरे तुम किसी को भी ला लो, किसी को भी ला दो, ठीक है, दिन बुरा हो तो दिन बुरा हो। देखिए संजू सब ने अपने राजस्थान रॉयल्स के कैप्टन रह चुके, अभिषेक शर्मा उधर खेलते हैं हैदराबाद से, सनराइजर्स हैदराबाद, सूर्य कुमार यादव अपने खेलते हैं मुंबई इंडियंस से, नीतीश रेड्डी भी हैदराबाद से खेलते हैं, ऑलराउंडर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हैं। हार्दिक पांड्या को ले लें अपने मुंबई में, पिछले गुजरात में थे पहले। रियान पराग राजस्थान से खेलते जी, तीन चार नंबर पे बैटिंग करते, बहुत खतरनाक बैटिंग करते, बॉलिंग तो नहीं मिला था उस टाइम पे। रिंकू सिंह तो हार्ड हिटर है, किसी के बारे में बोलना तो ज़रूरत है नहीं। तो भाई मेरे यहाँ से यहाँ तक आप आ रहे हो ना, तो आपको ऐसे बैट्समैन मिलेंगे जो कैपेबल है कि सौ रन भी मार देंगे, कोई उनका ठिकाना नहीं है। संजू सैमसन भी बहुत खतरनाक प्लेयर हैं, आप खुद जानते हैं। अभिषेक शर्मा को आप जानते ही हो कितने खतरनाक खेलते हैं। सूर्य कुमार यादव को तो आप जानते ही होंगे। नीतीश रेड्डी को मैं बता देता हूँ, आईपीएल में आपने देखा होगा, हालांकि कंसिस्टेंट परफॉर्म करने वाले नहीं हैं ये, कंसिस्टेंट परफॉर्म करने वाले नहीं हैं, ये तो रियलिटी है, क्योंकि आईपीएल में कंसिस्टेंट परफॉर्म करने वाले कोई प्लेयर नहीं मिलने वाले आपको। मैं ट्रूथ बता रहा हूँ आपको भाई। हो सकता है ना कि अगर ग्यारह ग्यारह प्लेयर खेल रहे हैं ना भाई, तो एक बार बोलते हैं ना चरण छू के आ जाए ना अपने माता पिता के, तो वहाँ पे उनको विकेट लेना है भाई, चाहे वो कितना भी फ्लॉप क्यों ना दे रहा हो मैच के अंदर। तो आईपीएल एक ऐसा लीग है जिसके अंदर खास करके वो इंडियंस का लीग है और इंडियंस प्लेयर ज़्यादा एग्रेसिव होते हैं भाई। और उस टाइम पे भाई मैं बोलता हूँ ना कि यहाँ पे अनकंसिस्टेंट लीग होना एकदम तय है। तो इसीलिए नीतीश रेड्डी परफॉर्म करते तो बैटिंग से बहुत अच्छे परफॉर्म कर जाते हैं और बॉलिंग भी करते तो विकेट लेते हैं, और बॉलिंग करने को मिलता भी है, मैं बता दूँ नीतीश रेड्डी को। हार्दिक पांड्या के बारे में आप जानते हैं कि बैटिंग बॉलिंग दोनों ही करते हैं और ये भी रन मारने में कैपेबल हैं, आप कह नहीं सकते। तो नीतीश रेड्डी बहुत अच्छे हिटिंग करते हैं, मैं बता दूं आपको। रियान पराग को तो आप जानते हैं हिटिंग अच्छे करते हैं, और इनसे कंसिस्टेंट भला कौन हो सकता है आप बताओ। राजस्थान रॉयल्स से खेलते हैं और ये और संजू सैमसन जिस तरीके से कंसिस्टेंसी दिखाए थे आईपीएल के अंदर, आपने खुद देखा था, हर मैच के अंदर लोग संजू सैमसन और इनको एज ए सीवीसी लेके चल रहे थे, है ना।
तो रियान पराग भी बहुत हिटिंग करते हैं। रिंकू सिंह अपने फिनिशर, बेस्ट फिनिशर भाई, लास्ट में जो 10-20 बॉल भी मिल जाए, 10 बॉल भी मिल जाए, 5 बॉल भी मिल जाए, अपने अच्छे तरीके से बैटिंग कर लेते हैं। और कुछ ना कुछ कह लो तो इधर से भी कुछ ना कुछ करने वाले हैं। अपने इंडिया के बॉलर्स भी कुछ ना कुछ बैटिंग कर लेते हैं, वो भी बाकी बाकी कंट्री के बॉलर जैसे नहीं है भाई कि बैटिंग नहीं कर पाते, बैटिंग ये भी करते हैं अपने इंडिया के जो बॉलर्स हैं, लेकिन अब ज़्यादा बॉल्स मिलेगा तब तो भाई। चलिए कोई बात नहीं। अब यहाँ पे बात करेंगे यहाँ पे बांग्लादेश साइड से, तो बांग्लादेश साइड से यहाँ पे देखिए परवेज जो है वो ठीक ठाक बैटिंग कर लेते हैं, लेकिन फिलहाल अब इंडिया के सामने क्या ही कर लेंगे। अब यहाँ बात करेंगे तो यहाँ पे लिटोन दास है। लिटोन दास का वैसे आप देखें तो सिचुएशन के अकॉर्डिंग लिटोन दास को भी लेना कोई बुरी बात नहीं है, मैं बोलता हूँ लेके चलना भी चाहिए, लेकिन कुछ कंडीशन में लिटोन दास को इग्नोर भी किया जा सकता है। मैं आपको क्लियर मेंशन कर दूँ, परफॉर्म तो अच्छे करते हैं लिटोन दास, खेलते भी ठीक ठाक है, अच्छे बुरे खेलते नहीं, बुरे खेलते नहीं, तो लिटोन दास को किसी सिचुएशन के अकॉर्डिंग इन्हें आप इग्नोर भी कर सकते हो। लेकिन वहीं आप आ जाओ यहाँ पे तो हुसैन सेंटो एक बेहतरीन प्लेयर हैं जो टेस्ट मैच में भी बहुत अच्छे खेलते हैं और खास करके टी ट्वेंटी के अंदर भी अपना परफॉर्मेंस कर लेते हैं। हरिद्वार की बात करें तो ये टी ट्वेंटी में ठीक ठाक खेल लेते हैं हरिद्वार, तो याद रखना टी ट्वेंटी के अंदर हुसैन सेंटो और इनमें से दोनों में से किसी एक को आप लेके चल सकते हो, डाउट नहीं है मुझे, और होना भी चाहिए, लेके होना भी नहीं चाहिए, किसी एक को लेके चलना है आपको, ठीक है। अब सिचुएशन ही बुरा हो तो फिर बात ही हटा दो इसका, लेकिन ये दो में से कोई एक प्लेयर है जो अच्छा परफॉर्म करता है। वहीं आप डिफरेंशियल देख रहे हो महमूदुल्लाह को तो देख सकते हो, मैं उतना रोकता नहीं, ठीक है। उसके बाद बात करेंगे जे अली का, तो विकेट कीपर में आपके पास ऑप्शन जे अली है, लिटोन दास है, तो आप खुद सोचो कि लेके किसे चलोगे, आप किसे लेके चलने वाले। तीन आपको विकेट कीपर दिख रहे हैं, किसे लेके चलने वाले हो आप? जाहिर सी बात है आपका सवाल का जवाब सीधा है संजू सैमसन, और दूसरा है Liton Das and third J Ali wicket keeper में। बट ना रहने दो यार, जे अली को कौन लेके चलने वाला है। चलिए तो यहाँ पे मेहदी हसन मिराज हैं जो अच्छे खेलते हैं और बैटिंग बॉलिंग दोनों ही करते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं भाई। हो, यहाँ पे हुसैन की बात करें, हुसैन एक कंसिस्टेंट बॉलर मैं मानता हूँ और कुछ ना कुछ विकेट लूज होने पे बैटिंग से पॉइंट देते हैं। हालांकि पिछले मैच की देखे बात करें हम तो क्या हुआ था पिछले मैच के अंदर खुद देख लीजिए, चौदह पॉइंट इन्होंने बैटिंग से दिया है। तो मैं मानता हूं कि हुसैन एक अच्छे प्लेयर हैं और भाई बैटिंग से पॉइंट तो देने वाले ही हैं, चाहे किसी भी सिचुएशन में आप लेके चलो, किसी भी सिचुएशन में, तो हुसैन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे दोस्त, ठीक है, ओके। और यहाँ साथ ही साथ ये बॉलिंग से एक विकेट ले लें तो आप खुद सोचो कि इनका पचास पॉइंट तय है। मतलब बैटिंग भी कर लेते हैं, मैं आपको ये बता दूं, हर मैच के अंदर कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट बैटिंग से करने को मिल ही जाता है। और खास करके यहाँ इंडिया का बात है तो विकेट गिरेगा तो यहाँ के खेलेंगे ही, जाहिर सी बात है, मिराज के बाद, मिराज के बाद ही खेलेंगे। तो बॉलिंग बॉलिंग कर ले तो कुछ अच्छा आपके लिए अच्छा पॉइंट देते हुए नजर आ जाएंगे। एक टीम फ्री में टेलीग्राम पे मिलेगा, जरूर ज्वाइन कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट, टी टी अहमद, इस्लाम और रहमान।
ये जो तीनों बॉलर हैं, मैं कहता हूँ तीनों ही बॉलर अच्छे हैं, तीनों बॉलर अच्छे हैं। आप यहाँ पे टी टी अहमद की बात कर लें, आप एस इस्लाम की बात कर लें आप, या मुस्तफ़िजुर रहमान की बात कर लें आप, तीनों ही अच्छे हैं। आप वैसे देखे होंगे तो आ, अपने C S K Chennai super king side से बॉलिंग कराते हैं अपने मुस्तफ़िजुर रहमान, मुस्तफ़िजुर रहमान, अरे यार मुस्तफ़िजुर रहमान। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे ये हो गए पाथिराना हो गए, ये दो बॉलर बहुत अच्छे करते हुए नज़र आते हैं सी एस के साइड से, है ना। हालांकि आरसीबी आरसीबी के बॉलर्स की बात नहीं करेंगे, बहुत बुराई हो जाएगी। इधर मोहम्मद सिराज आ जाते तो टूपले आ जाते भाई, हक देते भाई, पूरा पूरा रन दे के एकदम लो भैया मारो। <laughs> आरसीबी के विराट कोहली बेचारे विकेट बॉल्स को खेलते ही रह जाते और उधर भाई ये इनके बॉलर्स ही पूरा मैच को ख़त्म कर देते भाई। इन, इनका बॉलिंग लाइनअप बहुत घटिया, अच्छे से चुन नहीं पाते भाई। मैं बोलता हूँ कैमरन ग्रीन को दो उस टाइम पे, कैमरन ग्रीन को दो और वहाँ पे कुछ स्पिनर्स को ऐड करो भाई। स्पिनर्स को ऐड करते ही नहीं भाई, अछता वो बहुत पछता के वो लोग लाते हैं, लो कैमरन भैया बॉलिंग करा लो, बहुत ज़्यादा। इधर फिर कुछ स्पिनर्स को भी देना चाहिए चांस। हालांकि इंडिया है भाई, यहाँ तो विदेशियों को देख के बहुत पीटते हैं यहाँ के लोग। हालांकि वहीं आप बात कर लें तो मोहम्मद सिराज भी वैसे ही रन देता है ना। चलिए कोई बात नहीं। तो तीन में से आपके लिए तीनों ही अच्छे हैं, लेकिन अब देखा जाएगा सिचुएशन के अकॉर्डिंग किसे लेके चला जाए, किसे छोड़ के चला जाए। चलिए डायरेक्टली टीम बनाने चलते हैं। संजू सैमसन आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले हैं। लिटॉन दास को यहाँ पे लोगों ने इग्नोर किया है, बट मैं आपको बता दूं लिटॉन दास को मैं लेके चल सकता हूँ, लेकिन फिलहाल के लिए नहीं लेके चल सकता हूँ। मैं लोगों से मैं लोगों से मेरे को मतलब नहीं है। अगर लोगों से मेरे को मतलब होता ना तो मैं वरुण चक्रवर्ती को पिछले मैच के अंदर नहीं लेता। अभी 82% लोग ले, लेके बैठे हैं, है ना, उस टाइम पे नहीं लेके बैठे थे, उस टाइम पे बस 30% लोग जानते थे, है ना। तो भैया थोड़ा सा मैंने ये भी बोला था, वीडियो जब बनाया था ना यूट्यूब पे, तब मैंने बोला था कि वरुण चक्रवर्ती को बहुत कम लोगों ने लिया है, आप लोग थोड़ा ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। वीडियो के अंदर भी मैंने बोला था। मैंने ये भी बोला था मयंक यादव बहुत फास्ट बॉलर हैं, आपको विकेट लेते हुए नजर आ सकते हैं, आएंगे, अच्छे बॉलर, बहुत अच्छे बॉलर हैं। मैंने ये भी बोला था कि वर्ल्ड रिकॉर्ड भी तोड़ेंगे बॉलिंग करने में, है ना। तो ये दोनों के दोनों ही भाई इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। हालांकि हमने कुछ और प्लेयर्स के बारे में बोला था, लेकिन अब इंडिया के सामने क्या ही चलने वाला है, खुद समझ लो आप कितना विकेट ले पाएंगे, है ना। रहमान को बोला था कि आप लेके चल सकते हैं, बाकी के ऊपर अभी भरोसा नहीं होता भाई, क्योंकि अपने इंडिया के प्लेयर्स हैं तो जाहिर सी बात है। चलिए, तो अब लिटोन दास को मैंने फिलहाल के लिए हटाया है, इसका मतलब ये नहीं कि नहीं हटाया। मैं कब लेके चल सकता हूँ लिटोन दास को ये भी बता देता हूँ। मैं उस सिचुएशन में लिटोन दास को लेके चल सकता हूँ अगर फर्स्ट यहाँ पे बैटिंग इंडिया कर रही है, ध्यान से सुनना, अगर फर्स्ट बैटिंग इंडिया कर रही है तो मैं थोड़ा सा सोच के चल सकता हूँ कि हाँ यहाँ पे मैं शायद देखूँ। वैसे यहाँ पे पिछली बार बात की जाए तो यहाँ इंडिया पहले फील्डिंग किया था, और अगर बांग्लादेश पहले फील्डिंग कर ले तो मैं लिटोन दास को थोड़ा सा अपने साइड से प्रेफर करके चलना चाहूँगा, ठीक है, पक्का। तो लिटोन दास को उस सिचुएशन में ट्राई कर सकता हूँ। जीतेश शर्मा नहीं खेल रहे तो सूर्य कुमार यादव इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे अभिषेक शर्मा, अभिषेक शर्मा को तो लोगों ने, बहुत लोगों ने लिया है, बट मैं आपको बता दूं कि भाई स्टिल रिस्की, रिस्की अगर सीवीसी दे रहे हो तो बहुत रिस्की है। टीम के अंदर तो आपको परफॉर्म करने वाले हैं, नो डाउट है। बॉलिंग करने को तो मिल रहा फिलहाल, नहीं मिल रहा फिलहाल। अच्छा, यहाँ पे आप ये सोच सकते हो कि हाँ अभिषेक शर्मा आपके लिए टीम के अंदर रख सकते हैं आप, लेकिन रिस्की रहेंगे अगर जिनको रिस्क लेने में मज़ा आता है टीम के अंदर छोड़ने में, मतलब नहीं लेना है अभिषेक शर्मा को, तो फिर उनके लिए तो बल्ले बल्ले। क्योंकि अगर ज़्यादा लोग सिलेक्शन में अभिषेक शर्मा को लेकर चलने वाले तो जाहिर सी बात आप खुद समझ लो कि यहाँ से आपका टीम ऐसे ही रैंक करेगा। अगर आपका प्लेयर डिफरेंशियल चल गया तो बहुत अच्छा रैंक कर जाएगा। हुसैन सेंटो आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर है, हरिद्वार को मैं लेकर नहीं चल रहा और बाकी लोगों को तो मैं जानता भी नहीं। हार्दिक पांड्या की बात करें, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले हैं। यहाँ पे बात करें मेहंदी हसन मिराज की, जो कि एक इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। सीवीसी के एक सेफ चॉइस आते, सेफ चॉइस आते हैं, उससे ज़्यादा नहीं बोलेंगे। हुसैन तो इंपॉर्टेंट रहने वाले भाई, जो मैं लेके चलना चाहूँगा किसी भी लिहाज से, भले ही मैं बांग्लादेश के बॉलर्स को इग्नोर कर दूँ। अब बाकी के ऊपर ध्यान नहीं है, लेकिन वाशिंगटन सुंदर, जिसके ऊपर ध्यान बहुत कम लोगों का था, मैंने उस टाइम पे भी बोला था कि भाई मेरे वाशिंगटन सुंदर को आपको नहीं छोड़ना है। मैंने जब वीडियो बनाया था फर्स्ट टी ट्वेंटी का, तो उसमें भी बोला था हमने कि भाई इनको मत छोड़ो यार। हालांकि सिलेक्शन उस टाइम पे बहुत कम था, बहुत कम, दस परसेंट पंद्रह परसेंट सिलेक्शन था, जाके देख लीजिएगा वीडियो को। तो मैंने बोला था छोड़ना नहीं है आपको, लेके चलना है, और वही हुआ था। नितेश रेड्डी के बारे में बताया था कि आपको हार्ड हिटिंग करते हैं, हैदराबाद से खेलते हैं, सब कुछ बताया था इनके बारे में। रियान पराग को फिलहाल मैं इग्नोर कर रहा हूँ, पिछले मैच के अंदर भी इग्नोर किया था हमने, इसलिए तो बेटर रिजल्ट आया था। हालांकि रियान पराग को मैं ट्राई करके चल सकता हूँ, लेकिन अभी नहीं, देखा जाएगा, उतना प्रेफर नहीं करता। अर्शदीप सिंह आपके लिए इंपॉर्टेंट है, और भाई आपके लिए वरुण चक्रवर्ती इंपॉर्टेंट है, और आपके लिए मयंक यादव इंपॉर्टेंट है। अब एक बॉलर है जिसे आप लेके चल सकते हैं। अगर रवि बिश्नोई खेलते हैं तो रवि बिश्नोई को ट्राई करना है आपको। साकिब खेलते हैं तो आप देख सकते हैं इनके तरफ से डिफरेंशियल, ठीक है। तो भाई कुछ प्लेयर हैं जिनके ऊपर हमारा नज़र है और जा सकता है, और वो हो सकते हैं शायद बांग्लादेश के एक बॉलर। अब वो मुस्तफिजुर रहमान हो सकते हैं, टी अहमद हो सकते हैं, और या तो वहाँ पे वो एस इस्लाम हो सकते हैं। तीनों में से किसी एक को हम लोग लेके चल सकते हैं। फिलहाल के लिए हम लोग छोड़ने में ही भलाई समझ रहे हैं। और मैं सच बताऊं तो तीन प्लेयर तो नहीं, एक प्लेयर और ले ही ले बॉलिंग में तो मेरे को अच्छा लगेगा। वो मैं सिचुएशन के अकॉर्डिंग चेंज कर दूंगा। तो मैं फ़िलहाल के लिए अपने इंडिया के अपने बेस्ट कैप्टन के रूप में मैं यहाँ पे लेके चल रहा अभी हार्दिक पांड्या को। और आपके लिए वॉइस कैप्टन के लिए बहुत ही अच्छे अच्छे ऑप्शंस हैं, आप चाहें तो इनकी तरफ जा सकते हैं। सेफ आपको खेलना है तो ये ऑप्शन आपके पास है। हालांकि वाशिंगटन सुंदर भी बहुत अच्छे परफॉर्म करते हुए नजर आते हैं। अच्छा जी, हमने थोड़ा डीप बात नहीं किया, मैं ये बता दूं ज़रा, एक मिनट रुकना, डेमो अकाउंट इसमें पैसा नहीं है।
जैसे कि कुछ प्लेयर्स हैं जिनको हमने छोड़ा है, जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो लाइन से दिख रहा है आपको, इनमें से किसी को आप ट्राई कर सकते हैं, एक ही दो को, ज़्यादा नहीं। और नीतीश रेड्डी को मैं डिफरेंशियल देख सकता हूँ, मैं अभी फ़िलहाल नहीं देख रहा। और इन तीन बॉलर्स में से किसी एक को आप देख सकते हैं, जो कि मैंने पहले ही बताया। और वो कोई बड़ी बात है नहीं, मैं टॉस होने के बाद सब कुछ सॉर्ट आउट कर दूंगा मैं। ओके, तो चलिए अब बात करते हैं डायरेक्टली अपने टीम के ऊपर। तो भाई इस पर बात नहीं किया था हमने, इंडिया तो लगातार जीत ही रहा है। देखिए थोड़ा सा रहने पीछे है, इसके बारे में डिटेल तो अपना दे देंगे। अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली, दिल्ली में ये दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम पे ये मैच होने वाला है। अरुण जेटली स्टेडियम है ना दिल्ली में, उसमें मैच होने वाला है, ठीक है। रहनी पीछे थोड़ा सा, बट आई थिंक कि देखा जाए विकेट बारिश तो नहीं होना चाहिए, ठीक है। और वो भी सुविधा हो जाएगा, टेंशन ना ले आप। स्पिनर्स का ज़्यादा नहीं चलता है यहाँ पे, यहाँ पे फास्ट बॉलर्स का ज़्यादा चलता है, आपने देखा होगा यहाँ पे। तो इसीलिए थोड़ा सा आपको इसके अकॉर्डिंग थोड़ा फास्ट बॉलर को आपको लेके चलना पड़ेगा। तो अगर यहाँ से कुछ चेंज भी आप करना चाहो तो चेंज तो आप कर सकते हो। फास्ट बॉलर्स को वैसे मैंने नहीं, वरुण चक्रवर्ती या वाशिंगटन सुंदर के ऊपर आप डाउट नहीं कर सकते भाई, मैं नहीं डाउट कर सकता मैं, ठीक है। और भाई खास करके मैं बॉलर्स में अगर देख रहा हूँ थोड़ा सा, तो अगर मैं गलती से अगर हुसैन को इग्नोर भी करूँ ना भाई, तो मैं यहाँ पे टी अहमद को या फिर रहमान को, मैं टी अहमद टी अहमद नहीं तो रहमान को मैं प्रेफर करूँगा। बट फिलहाल के लिए मेरा राय सेम है, ज़्यादा चेंज नहीं करने वाला मैं। तो चलिए ज्वाइन कीजिए टेलीग्राम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, ठीक है। देखिए बेहतर रैंक के लिए तो आपको टेलीग्राम आना ही होगा। अगर आपको बेहतर रैंक लेना पसंद है, विनिंग करना पसंद है, तो भाई आपका स्वागत है भाई, ठीक है। आइए टेलीग्राम।